साथियों नमस्कार, मैं शोभित भारद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत अभिनंदन करता हूं आपके अपने पसंदीदा प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप सभी, कमेंट करिए और बताइए। जल्दी से जुड़ेंगे, जितने भी लोग जुड़ गए हैं कमेंट कर दीजिए, ठीक है। और <clears throat> बताइए भाई, शेयर करेंगे सेशन को जिससे कि आपके सभी साथी जुड़ जाएं। DSSSB या चंडीगढ़ 2024 में कोई भी ऐसा एग्जाम जिसमें कंप्यूटर आता है उसके लिए है ये क्लास। इसमें हम लोग 25 प्रश्न करते हैं और इसमें लिखा भी है भैया पूरे नंबर मिलेंगे कंप्यूटर में। कोशिश कुछ ऐसी ही है, ऐसे ही प्रश्न लेकर आए जाते हैं जिससे कि आपका पेपर पूरा का पूरा वैसा का वैसा ही मिल जाए, ठीक है। चलिए फटाफट से जुड़ जाइए और जुड़ने के बाद कमेंट कर दीजिए क्या है आज की क्लास का पहला प्रश्न, जब तक मैं आपके सामने वो रख देता हूँ, ठीक है। लीजिए। <clears throat> अच्छा हाँ, उससे भी पहले एक जानकारी मैं आपको देता चलूँ कि ये डेली बेसिस पर आप एक घंटे की क्लास तो लेते ही हैं, 25 प्रश्न करते हैं, लेकिन कल ये आपकी कंप्यूटर की मैराथन होने वाली है भाई। कल की तारीख को, यानी कि 13 अप्रैल कल ही है और कल ही है, हम शाम के 4 बजे से स्टार्ट करेंगे। लेकिन जो चैनल होगा वो ये वाला होगा, नोटबुक नहीं होगा, इस बात का ख्याल रखिएगा, ठीक है। अनु गुड इवनिंग जी, नमस्कार। तो क्या है पहला प्रश्न आज का, ये लीजिएगा। <clears throat> पहला प्रश्न है ये, पढ़िए ध्यान से और जवाब देने की कोशिश करेंगे। Which of the following is known as temporary memory और वॉलेटाइल मेमोरी। देखो, टेम्पररी इन नेचर रैम को कहा जाता है और परमानेंट इन नेचर रोम को कहा जाता है। ये आप अच्छे से जानते हैं, शुरुआत से पढ़ रहे हैं। सुनीता सैनी जी गुड इवनिंग, नमस्कार। तो ध्यान दीजिएगा, उसने हमसे पूछा है निम्न में से कौन सा अस्थायी मेमोरी या अस्थिर मेमोरी के रूप में जाना जाता है, तो वो है RAM. Option A is the correct one. RAM की फुल फॉर्म क्या होती है, बोलते रहा करें जिससे आपको चीजें याद हो जाएं। ये होती है random access memory. Random access memory full form होती है किसकी, रैम की। जबकि हम रोम की बात करते हैं तो रोम की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी। इसमें ई गलत लग गया भाई। हाँ भाई, क्या होती है, read only memory. Read only memory. दोनों में डिफरेंस क्या है एक बार डिटेल में बता देता हूं आपको। हमारा आंसर रैम है, ध्यान रखना, क्योंकि उसने हमसे पूछा था टेम्पररी इन नेचर कौन है। टेम्पररी इन नेचर होती है रैम। क्यों होती है? रैम में डेटा तब तक सेव रहता है जब तक उसे करंट मिलता रहे, यानी कि पावर सप्लाई है तब तक तो रैम चलेगी, मतलब रैम में डेटा सेव होगा। जैसे ही लाइट गई डेटा ऑफ, खत्म हो जाएगा रैम का। लेकिन रोम की बात करते हैं तो इसमें जो डेटा सेव किया गया है, जो प्रोग्राम सेव किए गए हैं, वो परमानेंट इन नेचर होते हैं। वो चाहे लाइट चली भी जाए उसके बाद भी सेव रहते हैं। और रोम में जो प्रोग्राम सेव होते सेव होते हैं उन्हीं के आधार पर कंप्यूटर को बूट बूटिंग प्रोसेस में डाला जाता है, मतलब उन्हीं से बूट हुआ करता है कंप्यूटर, ठीक है। I hope ये बात समझ में आ गई होगी आपको। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
In computer terms the way in which an adversary can enter the system and potentially cause damage, what is he called? Computer के संदर्भ में जिस तरीके से कोई विरोधी सिस्टम में प्रवेश कर सकता है और संभावित रूप से क्षति का कारण बन सकता है, उसे क्या कहते हैं? क्या उसको अटैक सरफेस कहते हैं, अटैक सिग्नेचर कहते हैं, अटैक पैटर्न कहते हैं या अटैक पाथ कहते हैं? नमस्ते अजीत। <clears throat> तो वे ध्यान रखिएगा, इसको हम लोग अटैक सरफेस कहते हैं क्योंकि वो सरफेस एरिया पर अटैक करता है ग्राउंड लेवल पर सबसे पहले। नेक्स्ट सवाल देखेंगे, which of the following is a programming software. इसमें गलती हो सकती है, इसलिए मैं पहले ही वार्न कर रहा हूं, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। प्रो, प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर कौन सा है? Disk cleanup, Windows, disk defragmenter या फिर visual basic. Visual basic comment कीजिए, बताइए निम्न में से कौन सा प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है, बताएं, कीजिए कमेंट, बताइए। किसी का कोई कमेंट नहीं। मैंने कहा निम्न में से कौन सा प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है, ये बताना है आपको, कमेंट करके बताइए। तो चलो नहीं बता रहे कोई बात नहीं, मैं बता देता हूँ, विजुअल बेसिक है जो कि प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है। ठीक है, कुछ लोग विंडोज को लेकर कंफ्यूज होते हैं कि साहब ये भी तो प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है। देखो विंडोज खुद विजुअल बेसिक के द्वारा बनाई जाएगी, ठीक है, तो जो प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है वो विंडोज नहीं है बल्कि क्या है, विजुअल बेसिक है। मुझे मालूम था विंडोज ही आंसर देते हैं ज्यादातर लोग, गलत है वो। लीजिए अगला सवाल लगता है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? In an M S Excel worksheet when you select a range of cells B3 is to B G9, starting from B3, what will be displayed in the name box? Hindi में भी पढ़ लेंगे सवाल को। सवाल ये कह रहा है एम एस एक्सेल वर्कशीट में जब आप बी थ्री से शुरू करके B three is to G nine cells की एक रेंज को सिलेक्ट करते हैं तो नेम बॉक्स में क्या प्रदर्शित होगा? बी थ्री होगा, जी नाइन होगा, जी थ्री होगा। अच्छा ये ऑप्शन थोड़ा सा मैं सही कर देता हूँ, ये गलत लिख गया है। चौथा ऑप्शन हो, होगा कुछ इस तरीके से, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। चौथा ऑप्शन ये होगा बी थ्री बी थ्री अनुपात बी नाइन। ठीक है, यहाँ भी लिख लीजिए B three is to B nine. हाँ भाई, अब कमेंट करके बताइए <clears throat> नेम बॉक्स में क्या डिस्प्ले होगा, नेम बॉक्स में क्या डिस्प्ले होगा, कमेंट करके बताइए। फोर्थ की बात हो रही है, सुनीता जी, अच्छा वो पिछले का आंसर रखा हुआ है, कीजिए कमेंट बताइए।
भाई शेयर वेयर किया करो, बिल्कुल ही आप लोगों ने शेयर करना बंद कर दिया है क्या सेशन को? चलिए तो फिर मैं बता देता हूँ, आइए देखिएगा। <clears throat> एम एस एक्सेल वर्कशीट में जब आप बी थ्री से शुरू करके B three is to G nine cells को सिलेक्ट करते हैं, लीजिए मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर आपके सामने एम एस एक्सेल को ओपन कर रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर एम एस एक्सेल को ओपन करते हैं। आपको पता है हम लोग रन कमांड के लिए विंडो आर शॉर्टकट की का प्रयोग करते हैं। ये रन कमांड खुल गई, उसमें एक्सेल टाइप करते हैं इस तरीके से और ये एक्सेल भी खुल जाएगा। एक्सेल खुलने के बाद आपसे जो कहा जा रहा है उसको मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ। पहले इसको मैक्सिमाइज कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, मैं इसे पहले थोड़ा सा डार्कर साइड में लेकर चलूँ जैसे कि आपको चीज़ें अच्छी तरीके से नजर आए। अभी ठीक है। उसने कहा जी थ्री से शुरुआत कीजिए। देखो ये जी है और ये थ्री है तो जी थ्री ये हो गया कि नहीं, और कहाँ तक जाना है, सॉरी बी थ्री से शुरू करना था, ये बी है और थ्री ये है तो बी थ्री ये हो गया, और जाना जी नाइन तक है। चलिए जी नाइन तक चलते हैं, ये जी है, है ना, और नाइन तक जाना है तो हम यहाँ तक आ गए। देखो मैंने पूरा सेलेक्ट कर लिया कि नहीं, लेकिन आप नेम बॉक्स में आ जाओ तो आप देखोगे सिर्फ और सिर्फ क्या लिख कर आ रहा है, बी थ्री, यानी कि जो पहली सेल थी ना बी थ्री, उसी का एड्रेस लिख कर आ रहा है नेम बॉक्स में। तो याद रखना जहाँ से सेलेक्ट करना शुरू करते हैं केवल उसी का एड्रेस दिखाई देता है। इंग्लिश की क्लास चल रही है तो क्या हुआ, हाँ चलिए आइए देखिएगा। तो नेम बॉक्स में क्या दिखाई देगा, बी थ्री दिखाई देगा। कुछ लोग कंफ्यूज रहते हैं कि साहब B three is to B nine दोनों दिखाई देगा, नहीं, जो पहली सेल आपने सेलेक्ट की है ना वो दिखाई देगा। चलिए आगे बढ़े। <clears throat> Next question is question number five. देखो आपको दिया है एच टी टी पी और पूरा एक एड्रेस टाइप दे रखा है आपको, ठीक है। इस यू आर एल में एच टी टी पी चिन्हित अंश क्या है, कह रहा है what is the part marked H T T P in this U R L. तो सबसे पहले दो चीजें आपको समझनी चाहिए। यहां पर एक टर्म आया यू आर एल जिसकी फुल फॉर्म आपको बतानी होगी, एक टर्म आया एच टी टी पी, इसकी फुल फॉर्म आपको बतानी होगी। देखिए यू आर एल की फुल फॉर्म होती है uniform resource locator, uniform resource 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 locator, मैं शॉर्ट में लिख, लिख देता हूं रिसोर्स लोकेटर, लोकेटर, ठीक है। एच टी टी पी की होती है hyper text, hyper text transfer protocol, transfer protocol.
ठीक है, तो उसने कहा इस यूआरएल में एचटीटीपी चिन्हित अंश क्या है? मेजबान है, मीन्स होस्ट है, फील्ड नेम है, फॉर्मर ट्रीटी है या ट्रांसफर रूल्स है। तो देखो भाई एक बात समझ लो कि इसने कहा hyper text transfer protocol, transfer की बात चल रही है यहाँ पर। यहाँ पर क्या होता है कि एचटीटीपी के द्वारा क्या होता है, सेट ऑफ रूल्स को ट्रांसफर किया जाता है, ये प्रोटोकॉल होती है। तो इसमें ट्रांसफर से रिलेट करके आप आंसर निकाल सकते हैं, दैट इज ट्रांसफर रूल्स, है ना। ट्रांसफर रूल्स यानी कि ऑप्शन डी सही जवाब बन जाता है। वाईफाई नहीं चल रहा है, नेटवर्क इश्यू चल रहा है, अच्छा चलिए अगला सवाल देखेंगे, question number six. HTML coding which of the following application is used? HTML coding निम्नलिखित में से कौन से एप्लीकेशन का प्रयोग किया जाता है? मतलब HTML coding के लिए सवाल ऐसे कहना चाह रहा है, HTML coding के लिए निम्नलिखित में से किस एप्लीकेशन का यूज किया जाता है? अच्छा, वो आप बताते रहिएगा, साथ ही साथ HTML की फुल फॉर्म बताएंगे, that is hypertext, hypertext markup language, hypertext markup language इसे कहते हैं, हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसको कहते हैं। ठीक है, नोटपैड, सुमित रांगा बिल्कुल सही कह रहे हैं, वेरी गुड, बहुत ही शानदार। तो आपने कहा कि किस एप्लीकेशन का प्रयोग करते हैं, तो नोटपैड का करते हैं। नोटपैड में कुछ कोडिंग भाषा का प्रयोग करके आप HTML की कोडिंग का यूज करके वेब पेजेस को डेवलप करते हैं। HTML से क्या डेवलप होता है? वेब पेजेस डेवलप किए जाते हैं। ठीक है, नहीं अनु, एमएस वर्ड नहीं होता, that is notepad. Manish Chaudhary good evening, नमस्कार। सिक्स का सी बता रहे हैं, नहीं गलत कह रहे हैं सुनीता जी, एमएस वर्ड नहीं होता है, <clears throat> ये नोटपैड होता है, नोटपैड। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखेंगे। Which of the following keyboard shortcuts is used to move left and right in each open tab in Chrome browser? यानी कि क्रोम ब्राउजर में जब टैब्स खुली होती है, जैसे कि ये क्रोम ब्राउजर खुला हुआ है, इसमें मेरा जीमेल खुला है, मैंने एक टैब खोल दी, मान लीजिए इसमें मैंने मैप्स खोल दिए, मैंने अगली टैब खोल दी, मान लीजिए मैंने इसमें न्यूज़ खोल दिया, ठीक है। अब ये तीन टैब मेरे सामने खुली हुई हैं। अब आप इस समय इस वाली टैब पर हो, यहाँ से पीछे वाली टैब पर जाना हो या उससे पीछे जाना हो, इस तरीके से जाने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का प्रयोग होता है, मैं आपके सामने विकल्पों को फिर से रख रहा हूं। ये है विकल्प आपके। ऑल्ट प्लस टैब दबाते हैं, या कंट्रोल के साथ शिफ्ट के साथ टैब दबाते हैं, या ऑल्ट प्लस एल या कंट्रोल प्लस एल।
तो भाई इसका आंसर है B Bombay, control plus shift plus tab का प्रयोग किया जाता है पीछे की ओर जाने के लिए। आइए चेक करा देता हूं ना मैं आपको। देखिए अभी आप इस टैब पर है ना, इस वाली पर, मैं इससे आपको इस वाली टैब पर लेकर चलता हूं। देखिए मैंने कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाया और उसके बाद टैब दबाया, देखो आप पीछे मैप्स वाली पर आ गए। तो यहां से भी पीछे जीमेल वाली पर जाना है तो मैंने कंट्रोल के साथ शिफ्ट दबाया फिर टैब दबाया, देखो जीमेल वाली पर आ गए। और आप यदि दोबारा से कंट्रोल शिफ्ट टैब दबाते हैं तो लौट कर वहीं आ जाओगे जहां पर आप पहले थे। क्या ये बात समझ पाए सभी लोग कि नहीं? क्या ये बात समझ पाए कि नहीं? अच्छा, साथ ही साथ एक चीज और सिखाते हैं आपको। अभी देखो <clears throat> मैं आपको एक चीज दिखाता हूं। यहाँ पर मेरे पास ना कितने प्रोग्राम खुले हैं, एक गूगल क्रोम खुला है, एक नोट खुला है जिसमें मैं पढ़ाता हूँ, एक एक्सेल खुला हुआ है, तीन प्रोग्राम खुले हैं। यदि ये तीनों प्रोग्राम में से आपको कोई भी एक प्रोग्राम खोलना है तो इसके लिए शॉर्टकट है ऑल्ट प्लस टैब। देखो पूरी लिस्ट खुल गई। ऑल्ट प्लस टैब में कह रहा है नोट खोलना है तो खोल लीजिए, मुझे नहीं खोलना तो ऑल्ट प्लस टैब दोबारा दबाऊंगा, गूगल क्रोम खोलना है खोल लीजिए, नहीं खोलना फिर दबाऊंगा ऑल्ट प्लस टैब, ये मेरा नोट खुल जाएगा। अभी खुल नहीं पाया, अब खुल जाएगा। ठीक है, ऑल्ट प्लस टैब से हम इस तरीके से विंडोज को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। I hope that point is clear to you. बहुत ही आसान चीज आपको मैं समझा रहा हूं, कोई कठिन बात तो नहीं है ना इसमें। लीजिए अगला सवाल क्या कहता है, कह रहा है displays all the websites and pages you visited during a period of time. कह रहा है समय की एक अवधि के दौरान आप जितने वेबसाइट एवं पृष्ठ देखें उन सभी को प्रदर्शित करता है। कौन करता है प्रदर्शित? स्टेटस बार करता है, या हिस्ट्री लिस्ट करती है, या टास्क बार करता है, या टूल बार करता है? कमेंट करके बताइए। देखो भाई <clears throat> आजकल तो सबके हाथ में मोबाइल है, वो भी इतने पर्सनल हैं कि उसमें इतने जिगजैग लगाकर पैटर्न लॉक लगाया जाता है कि कोई खोल ही नहीं सकता। और मैं तो कह रहा हूँ किसी की हिम्मत भी नहीं है कोई आपसे ये पूछ ले कि अपने मोबाइल का पासवर्ड बताना। डर लगता है, माँ बाप को डर लगता है भाई बच्चों से पासवर्ड पूछने में, गुस्सा हो जाएगा। पासवर्ड क्यों बताऊं, मोबाइल क्यों दिखाऊं अपना, है ना। तो स्वतंत्रता है, कुछ भी देखो, हिस्ट्री सेव है, बनी रहने तो कोई फर्क नहीं पड़ता। एक बात बता रहा हूँ। लेकिन एक समय था जब मोबाइलों की अधिकता नहीं थी, मतलब मल्टीमीडिया मोबाइल्स नहीं थे, तो उस समय कंप्यूटर्स का प्रयोग करते थे बच्चे, उसमें काफ़ी काम की वेबसाइट्स खोला करते थे। इस काम के बीच में अपने काम की भी कुछ वेबसाइट्स खोला करते थे। उसके बाद माता-पिता से छिपने के लिए उस हिस्ट्री को डिलीट करना होता था। मैंने शब्द बोला, उस हिस्ट्री को डिलीट करना होता था। तो बेसिकली होता क्या है कि एक हिस्ट्री लिस्ट बनती है, जो भी आप वेबसाइट सर्च कर रहे हैं या फिर आप विजिट कर रहे हैं तो उसकी हिस्ट्री क्रिएट होती चली जाती है। हिस्ट्री क्रिएट हो जाएगी तो वहां पर सब कुछ दिखाई देगा आपने क्या देखा था, है ना। हाँ, इसके लिए आजकल इनकॉग्निटो यूज किया जाता है, आपको पता है, जिसमें कोई भी हिस्ट्री सेव नहीं होती है। कल की क्लास में हमने उसको डिस्कस किया था। सुनीता जी गुड इवनिंग, नमस्कार।
तो चलिए, तो जो स-, अ, जितनी वेबसाइट पृष्ठ देखें उन सभी को प्रदर्शित कौन करता है? हिस्ट्री लिस्ट करती है, ना स्टेटस बार, ना टास्क बार, ना टूल बार। आंसर आएगा बी, बॉम्बे हिस्ट्री लिस्ट। क्या ये बात समझ पाए सभी लोग? कमेंट कर दीजिए, बताइए समझ में आ गई बात कि नहीं। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये अगला सवाल है, कह रहा है बाइनरी डिजिटल कंप्यूटर में मशीन, मशीनी भाषा बनती है। Binary machine language is made in digital computer. मतलब सबसे पहले आप मुझे ये बता दो, जब बाइनरी की बात होती है तो बाइनरी डिजिट के बारे में जरूर दिमाग में आता होगा। और बाइनरी डिजिट जो होती हैं वो कितनी डिजिट से मिलकर बनती हैं कि सर दो। कौन कौन सी दो डिजिट होती हैं? एक जीरो होती है और एक वन होती है। यही आपके सवाल का आंसर भी है, यही एग्जैक्टली आपके सवाल का आंसर भी है। उसने ये कहा कि बाइनरी डिजिटल कंप्यूटर में मशीनी भाषा बनती है एक और दो से, शून्य और एक से। जी हाँ, शून्य और एक यानी कि जीरो एंड वन से ही तो बनती है। तो option B is the correct one, B Bombay वाला ऑप्शन सही जवाब बन जाता है। भारती बिल्कुल सही कह रहे हैं, सुमित बिल्कुल सही कह रहे हैं, वेरी गुड। सुनीता भी सही कह रहे हैं, मनीष चौधरी भी सही कह रहे हैं, अनिल सिन्हा भी सही कह रहे हैं, फूल सहानी भी सही कह रहे हैं, सभी लोग सही कह रहे हैं। अब कुछ लोग जुड़े हैं जो जवाब देने में एक्टिव हुए हैं, अभी तक तो सब ऐसे निष्क्रिय पड़े हुए थे जिंदा लाशों की तरह। ऐसे मत रहो भाई, कमेंट करते रहो, मुझे बहम बना रहा है कि आप पढ़ाई कर रहे हो। <laughs> चलो अगला सवाल देखेंगे। अगला सवाल कह रहा है I M A P एक ईमेल संबंधित प्रोटोकॉल है। तो बस आपको I M A P का पूर्ण रूप बताना है, यानी कि आपको फुल फॉर्म बतानी है। अच्छा, इसमें एक सवाल और भी बन सकता है, क्या कि कभी आपसे ये कह दिया जाए I M A P किससे संबंधित प्रोटोकॉल है, किससे संबंधित प्रोटोकॉल है, तो आप कम से कम ये कह पाएंगे कि ये इंटरनेट से संबंधित प्रोटोकॉल है। ठीक है, किससे? इंटरनेट से। चलिए फुल फॉर्म बताइए क्या है इसकी जल्दी से। इंटरनेट मीडिया एक्सेस प्रोटोकॉल, टेन का सी एंड डी, मतलब दोनों नहीं, दोनों कैसे हो जाएंगे, अंतर है दोनों में भाई, ध्यान से देखो आप। Sunita ji, internet message access protocol, जी हाँ। देखो यदि आपको अंतर समझ नहीं आ रहा तो मैं दिखाता हूं। वैसे इसका आंसर तो पहले लगा ही लो आप, C option is the correct one, that is C option is the correct one, that is internet message protocol, sorry internet message access protocol. ठीक है, I M A P का पूर्ण रूप है। अंतर सी और डी में अंतर नजर नहीं आ रहा, देखो ये इंटरनेट लिखा है और ये इंट्रानेट लिखा है, तो अंतर नहीं है, आपको एक जैसा दिखाई दे रहा था। तो सी ऑप्शन करेक्ट है। हाँ, डी में इंट्रा लिखा हुआ है, वेरी गुड, राइट कह रहे हैं, सही कह रहे हैं। चलिए अगला सवाल देखना जरा, अगला सवाल क्या कह रहा है देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है the arrow which appears on the computer screen and which is operated by the mouse is called. जैसे ये माउस है, आपको अभी दिखाता हूँ, एरो आएगा यहाँ पर, ये आ गया एरो, एरो ही तो है ये, एक तीर जैसी आकृति तो है, इसे क्या कहते हैं ये पूछ रहा है। दैट इज कॉल्ड कर्सर। आप सभी लोग जानते हैं इस बात को, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, कर्सर कहते हैं। Option C is the correct one. इसके अलावा कर्सर और किसे कहते हैं ये भी समझिए। इसके अलावा कर्सर और हम इसे भी कहते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पर विन वर्ड टाइप किया और मैंने वर्ड फाइल खोल दी एक, और मैं यहाँ पर कुछ भी टाइप कर रहा था, let's say that is you and I, ठीक है। मैंने इसको सेलेक्ट ऑल किया और इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, अब आपको दिखाई देगा, देखिएगा ज़रा, यहाँ पर आपको ब्लिंक होता हुआ कुछ नजर आ रहा है, ऐसे ऐसे ऐसे, इसको भी क्या कहते हैं, कर्सर ही कहा जाता है, ये भी कर्सर है। और माउस के साथ एरो जैसा जो दिखाई देता है वो भी क्या है, कर्सर है, ठीक है। I hope point is clear, समझ में आ गई बात। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। कह रहा है एमएस वर्ड में टेबल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है। अभी होता क्या है ऐसे प्रश्नों में जिसमें सत्य और असत्य पूछा जाता है, ऐसे प्रश्नों में हम आंसर तो सही ढूंढ लेते हैं लेकिन आंसर गलत टिक कर देते हैं, यानी कि असत्य पूछा है, सबसे पहले दिमाग में ये बात लेकर आइए। दूसरी बात, इसमें से एक शब्द को हमें हटाना पड़ेगा, नहीं तो हो जाएगी गड़बड़। एक टेबल में केवल शब्द को हटा दीजिए बस, अब ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहां पर ओनली शब्द को हटा दीजिए बस, अभी कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो जरा, तो उसने सवाल पूछा क्या है पहले ये समझ लें। सवाल ये पूछा है एमएस वर्ड में टेबल के बारे में, टेबल जो क्रिएट की जाती है, इंसर्ट की जाती है, उसके बारे में क्या असत्य है, रॉन्ग ढूंढना है हमें। तो देखो जरा, कह रहा है एक टेबल में एक रो एक कॉलम हो सकता है। हाँ ये तो सत्य है, ये सत्य बात है, लेकिन हमें सत्य चाहिए कहाँ, हमें तो असत्य चाहिए, इसलिए ये हमारा आंसर नहीं है। बात को समझे आपके नहीं? अच्छा, अगले में कह रहा है एक टेबल में केवल एक रो हो सकती है, केवल एक रो हो सकती है, केवल एक ही रो हो सकती है, ऐसा कह रहा है। तो ऐसा तो नहीं है, एक से ज्यादा रो भी हो सकती है, तो ये गलत कह रहा है, और ये गलत कह रहा है इसीलिए, इसीलिए ये मेरा क्या बन जाता है, इसीलिए ये मेरा आंसर बन जाता है। क्या बात समझ में आई? अच्छा, ये कह रहा है एक टेबल में अभाज्य संख्या में कॉलम नहीं हो सकते।
तो ये भी गलत कह रहा है, हो सकते हैं अभाज्य संख्या में कॉलम, गलत कह रहा है तो ये भी आंसर बनेगा भाई। एक टेबल में केवल एक कॉलम हो सकता है, ये ए, गलत कह रहा है तो ये भी आंसर बनेगा। क्या चक्कर है, सभी आंसर दिखाई दे रहे हैं, बीसी दोनों बन रहे हैं। रुक जाओ। एमएस वर्ड में टेबल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पहला तो असत्य हमने कर लिया, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। दूसरे में कह रहा है एक टेबल में केवल एक रो हो सकती है, ये तो गलत बात है, है ना, गलत बात है, इसलिए वो हमारा आंसर बन जाएगा। तीसरे में कह रहा है एक टेबल में अभाज्य संख्या में कॉलम नहीं हो सकते, जबकि हो सकते हैं, तो ये भी गलत बात है, गलत है तो ये भी आंसर बन जाएगा। कह रहा है एक टेबल में केवल एक कॉलम हो सकते हैं, एक कॉलम हो सकते हैं, एक केवल एक कॉलम हो सकते हैं, ये भी गलत कह रहा है, केवल एक कह रहा है ना, तो ये भी गलत कह रहा है, तो ये भी हमारा आंसर बन जाएगा। ऐसा तो नहीं, कैसा कि कहीं उसने हमसे असत्य की जगह क्या पूछ रखा हो, सत्य पूछ रखा हो। अब देखना जरा, अब क्या आंसर बनने वाला है, अब कुछ अलग बनने वाला है मुझे लगता है, देखना जरा। भाई हमने यदि सत्य ढूंढना है तो पहला कह रहा है एक टेबल में एक रो और एक कॉलम हो सकता है, तो ये सत्य है, है ना, तो ये हमारा आंसर बन जाएगा, ये हमारा आंसर बन जाएगा। एक टेबल में केवल एक रो हो सकती है, ये असत्य है। एक टेबल में अभाज्य संख्या में कॉलम नहीं हो सकते, ये असत्य है। एक टेबल में केवल एक कॉलम हो सकता है, ये भी असत्य है, तो आंसर ए बन जाएगा भाई। हाँ वही मुझे लग रहा है सत्य पूछ रहा होगा, क्योंकि उससे तो फिर आंसर गड़बड़ हो रहा है ना। चलिए अभी इस तरीके से समझ लेते हैं इसको, ठीक है। अच्छा यहाँ भी करेक्शन कर दें तो यहाँ पर भी इनकरेक्ट को करेक्ट कर देते हैं, है ना, I N हटा देते हैं, इसमें से करेक्ट कर देते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव कर रहे हैं। ये है अगला सवाल आपके सामने, अगला ही आया ना, हाँ अगला ही है। माइक्रो प्रोसेस सॉरी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में, यानी कि एमएस वर्ड में डैश टैब में सबसे अधिक उपयोग की जाने वाली, जैसे कि फॉन्ट और फॉन्ट विशेषताओं को बदलने, अनुच्छेदों को अनुकूलित करने, शैलियों का उपयोग करने और पाठ को ढूँढने और बदलने के लिए उपकरण की विशेषताएँ होती हैं। कुछ ज़्यादा ही क्लिष्ट हिंदी लिखी है, हो सकता है इस वजह से समझ में ना आए, ठीक है। तो जरा इंग्लिश भी पढ़ लेते हैं। In Microsoft Word, in MS Word, the dash tab features the most commonly used tools such as changing fonts and font attributes, customizing paragraphs, applying styles and finding and replacing text. कौन सी टैब में मिलता है ये पूछ रहा है। क्या होम टैब में मिलता है, डिजाइन में मिलता है, रिव्यू में मिलता है या इंसर्ट में? देखो ऐसे सारे विकल्प जिनके इसने नाम लिए, भाई टेक्स्ट की स्टाइल को बदलना है ना, या फिर पैराग्राफ को सेट करना अलाइनमेंट के हिसाब से, left alignment, right alignment, central alignment, आपको पता है वो सारे के सारे होम टैब में मिलते हैं। किसके अंदर मिलते हैं? होम टैब में। आइए मैं आपको दिखा भी देता हूँ जिससे कि आपको चीजें रिलेट हो जाए। ठीक है, ये रहा एम एस वर्ड। आप ध्यान से देखें तो इस समय भी हम होम टैब पर ही हैं। बोलो हैं कि नहीं होम टैब पर? होम टैब में देखोगे तो आपको यहाँ पर देखो ये बोल्ड इटैलिक का ऑप्शन मिल ही रहा है, यहाँ पर फॉन्ट के बारे में बात हो ही रही है, पैराग्राफ के बारे में बात हो ही रही है, पैराग्राफ को सेट करना, ये सारी चीजें कस्टमाइज करना। सर ये class D triple S B N T T के लिए है क्या? हाँ जी बिल्कुल है। क्या आपके पेपर में कंप्यूटर आता है? चलिए आगे बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई। अगला प्रश्न, gigabyte is equal to how many megabytes, यानी कि जीबी को कन्वर्ट करना है किसमें? एमबी में, ये कह रहा है। अच्छा यहाँ पे गलत लिख गया भाई, ये गलत लिख गया, इस क्वेश्चन को काट दीजिए आप, वही इंग्लिश में देखिए। Gigabyte is equal to how many binary megabytes, megabyte मतलब एमबी, गीगाबाइट मतलब जीबी। तो आपको पता है ना एक जीबी बराबर होता है 1024 एमबी के, जानते हैं? तो यही आंसर है। एक जीबी में कितनी एमबी हो गई? 1024 एमबी, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर बन जाता है। एवरीवन कमेंट कीजिए, बताइए क्या ये बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई। हाँ चंडीगढ़ वाले में तो आता है, उसके लिए तो थंबनेल पे भी लिखा हुआ आपने देखा होगा भारती। ठीक है, चलिए आगे बढ़ रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, fifteenth question. Which of the following appears as a part of the font command group under the home menu in recent version of MS Word such as Word 2016? MS Word के हाल के संस्करणों जैसे 2016 में होम मेन्यू के तहत फॉन्ट कमांड समूह के भाग में के रूप में निम्नलिखित में से क्या दिखाई देता है? Paste, show hide, change case या फॉर्मेट पेंटर? बताइए, कमेंट कीजिए, बताइए कौन सी कमांड के समूह में? फॉन्ट कमांड के समूह में पूछा है। फॉन्ट कमांड के समूह में क्या दिखाई देता है? पेस्ट दिखाई देता है, शो हाइड दिखाई देता है, चेंज केस दिखाई देता है, फॉर्मेट पेंटर दिखाई देता है। अनु आंसर दे रहे हैं C, but question number mention करना सीखो भाई। मनीष 15 का डी मतलब फॉर्मेट पेंटर कह रहे हैं, गलत है भाई मनीष, आपका आंसर तो गलत है। <clears throat> हम्म, बताइए बाकी लोग क्या कह रहे हैं भाई, बताएँ। आइए देखिएगा आप, मैं आपको दिखाता हूँ एम एस वर्ड में फॉन्ट कमांड के अंदर जाकर। देखिए ये रही फॉन्ट, फॉन्ट टैब के अंदर जाकर ये रही ना फॉन्ट वाली। तो फॉन्ट में क्या क्या दिखाई देगा, है ना। देखो बोल्ड इटैलिक यानी कि स्टाइल चेंज करने के लिए, सुपर स्क्रिप्ट और सब स्क्रिप्ट करने के लिए दिखाई दे रहा है, फॉन्ट साइज बढ़ाने के लिए दिखाई दे रहा है, इवन चेंज केस भी दिखाई दे रहा है। यही तो है चेंज केस। तो दिए गए विकल्प वहां पर जो थे उनमें से ध्यान करो एक चेंज केस ही है जो यहां दिखाई दे रहा है, अन्य कोई भी नहीं है। देखो दिए गए विकल्प में जैसे कि यहां पर पेस्ट दिया है, क्या वहां था पेस्ट का ऑप्शन? नहीं था। शो हाइड का ऑप्शन वहां था? नहीं था। फॉर्मेट पेंटर का ऑप्शन वहां था? नहीं था। एक्चुअली फॉर्मेट पेंटर का ऑप्शन तो यहाँ पर होता है, ये किसमें, यहाँ पर क्लिपबोर्ड वाली टैब में होता है। आपको फॉन्ट वाली कमांड में केवल चेंज केस दिखाई दे रहा है, ये वाला sentence case, lower case, upper case वगैरह वगैरह वाला। ठीक है, समझ पाए बात को? चलिए तो अब आंसर लगा दीजिए अपना, दैट इज चेंज केस, यानी कि option C is the correct one. आपने क्लिपबोर्ड बता दिया। हम्म, एवरीवन कमेंट कीजिए, समझ में आ गई बात? नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 16। कह रहा है which of the following view options in MS Word shows how your document will appear as a web page. कह रहा है एमएस वर्ड में, एमएस वर्ड में कौन सा व्यू ऑप्शन दिखाता है कि आपका डॉक्यूमेंट वेब पेज के रूप में कैसे दिखाई देगा। That is outline, web layout, print layout या रीड, रीड मोड। कीजिए कमेंट, बताइए, कीजिए कमेंट जल्दी से बताइए। कई बार क्या होता है प्रश्नों के उत्तर ना प्रश्नों में ही छिपे होते हैं, बस ध्यान से देखना है। ओम जी पांडे वेब लेआउट, मेरी हिंट से भी तो कुछ फायदा मिला होगा। Sumit Ranga print layout, print layout में तो जो दिखाई देता है वो, वो दिखाई देता है जैसा प्रिंट में आएगा, जबकि वो किसमें पूछ रहा है कि which of the following view option in MS Word shows how your document will appears as a web page. Web page बनकर कैसा दिखाई देगा, तो वो तो वेब लेआउट में दिखाई देगा ना, प्रिंट लेआउट में तो प्रिंट का दिखाई देगा। तो मैंने कहा था ना कि कुछ प्रश्नों के उत्तर प्रश्न के अंदर ही छिपे होते हैं। क्या सभी के समझ में आ गई बात कह रही है?
चलिए आगे बढ़ सकते हैं। अगला सवाल सेवनटीन्थ क्वेश्चन देख रहे हैं। Which of the following is a removable memory device. थोड़ा सा क्वेश्चन को और बढ़ाना है मुझे। निम्न में से कौन सी वियोज्य मेमोरी उपकरण है computer? Which of the following is a removable memory device. चलो इसे ऐसे ही रहने देते हैं, कोई बात नहीं। क्वेश्चन था तो ऐसे ही, मैं चाह रहा था कि आप उस चीज़ को सोचने के लिए तैयार हो जाएं, तो मैं क्वेश्चन को बढ़ाना चाहता था। ओम जी पांडे पेन ड्राइव कह रहे हैं, सेवनटीन का बी आंसर दे रहे हैं। पेन ड्राइव हो सकता है बट है नहीं, वही तो बात है। इसीलिए तो मैं क्वेश्चन को थोड़ा सा और भाषा बढ़ाना चाहता था कि आप सोच पाए, लेकिन मैं भाषा ही नहीं बढ़ा पाया। चलिए तो आप समझने की कोशिश करिए। मदरबोर्ड तो फिक्स हो गया, खत्म। सीपीयू की बात करें तो ये मेमोरी डिवाइस ही नहीं है, तो खत्म। अब बच्चे आपके पास दो विकल्प, एक रैम और एक पेन ड्राइव। भाई एक चीज समझ लो आप, पेन ड्राइव जो है ये आपकी एसेसरीज जो कि बाद में जोड़ने वाली डिवाइस है, तो इसकी बात नहीं हो रही है। जो कंप्यूटर में ऑलरेडी है उसे रिमूव किया जा सकता है, वो है रैम। ठीक है, तो रैम आंसर बनेगा। अनु का आंसर सही है, अनिल सिन्हा का आंसर सही है। सीपीयू कैसे हो जाएगा? विभोज्य क्या होता है? ये होता है जो इंग्लिश में रिमूवेबल लिखा है, जिसे निकाला जा सके। I hope सभी के समझ में आ गई ये बात आपके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अगला सवाल ये है, बताएं कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य है। पढ़िए खुद से और जवाब दीजिए। क्या होता है कई बार मैं शब्दों पे ज़्यादा जोर दे देता हूँ, तो उसी से आपके आंसर भी आ जाते हैं। खुद पढ़िए, खुद बताइए निम्नलिखित में से क्या सत्य है क्या असत्य है। ऑप्शंस वो हैं, ए सत्य, बी सत्य, ए असत्य, बी असत्य, ए सत्य, बी असत्य, ए असत्य, बी सत्य। बताइए A B C D answer दे दीजिए। मनीष चौधरी डी आंसर दे रहे हैं, मतलब ए असत्य है, बी सत्य है। और बाकी लोग क्या कह रहे हैं? हम्म, फर्क तो पड़ता है। जैसे मैं पढ़ूंगा ना थोड़ा सा तो चीज़ें जोड़ दे देता हूँ मैं, तो उससे चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। अब मैं पढ़ाई नहीं करूँगा, आप ही पढ़ो, आप, आप ही आंसर दो, बाद में मैं तो समझाऊंगा सिर्फ आपको।
हम्म, कीजिए comment. Both right Sunita Sharan, option B है। अच्छा, ऑप्शन बी किसका है? सुमित का, मतलब दोनों गलत, असत्य है, ए असत्य बी असत्य है, बोथ रॉन्ग। अनु भी यही कह रहे हैं, अजीत सिंह भी बोथ असत्य कह रहे हैं, मतलब बोथ रॉन्ग कह रहे हैं। देखो भाई एक बात बताओ, कह रहा है एमएस वर्ड में लैंडस्केप एक पेज मार्जिन विकल्प है। आपने एमएस वर्ड में लैंडस्केप एक पेज का लेआउट सुना होगा, या कहूँ तो orientation, orientation of page landscape होता है ऐसा, यानी कि लेटी हुई अवस्था में, और एक होता है पोर्ट्रेट, यानी कि कुछ इस प्रकार से खड़ी हुई अवस्था में। ये कौन सा ओरिएंटेशन है? पोर्ट्रेट है। ये कौन सा है? पोर्ट्रेट है, पोर्ट्रेट है, यहीं पे लिख देता हूं पोर्ट्रेट। मेरे शब्दों को सुना आपने, एक लैंडस्केप ओरिएंटेशन है, एक पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन है पेज का। तो लैंडस्केप और पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन होता है पेज का, ना कि मार्जिन। उसने मार्जिन शब्द लगाया लैंडस्केप के साथ भी, उसने मार्जिन शब्द लगाया पोर्ट्रेट के साथ भी, जबकि मार्जिन तो ये होते हैं जो पेज के बगल में छोड़े जाते हैं, इनको मार्जिन कहा जाता है। यही तो होते हैं मार्जिन, यही तो होते हैं मार्जिन। तो लैंडस्केप और पोर्ट्रेट कभी मार्जिन नहीं होते, ये ओरिएंटेशन होते हैं, पेज लेआउट होते हैं। ठीक है, गटर मार्जिन कहाँ से आ गया इसमें? इसलिए ये दोनों के दोनों ही गलत हैं भाई। ये भी सही नहीं कह रहा क्योंकि मार्जिन कह रहा है, ये भी सही नहीं कह रहा। और जब दोनों असत्य हैं तो ऑप्शन बी करेक्ट आंसर बन जाता है। तो कुछ लोगों का बी आंसर बना भी था। समझ में आ गई बात? तो शब्दों पर ध्यान दीजिए, भावनाओं को समझिए सवाल की, भावनाएँ क्या कहना चाहती हैं। चलिए आगे बढ़ जाएँ। अगला सवाल क्या है देखेगा। कह रहा है basic, COBOL, C plus plus are different type of computer languages, machine languages, sign languages या असेंबली लैंग्वेजेस। क्या होती हैं ये अलग अलग बताइए। Basic, COBOL, C plus plus are different types of, ये तो आपने एक आम भाषा में भी सुना होगा कि हम वो सीख सी प्लस प्लस सीखने जा रहे हैं। क्या है वो? आपकी भाषा है, मेरी भाषा है, या कोई इशारों में की गई बात है, यानी कि साइन लैंग्वेज है? नहीं ना, ये कंप्यूटर की भाषा है, कोबोल हो, सी प्लस प्लस हो या बेसिक हो। ठीक है, ये किस किसकी भाषा है? कंप्यूटर की लैंग्वेज है। ऑप्शन ए जो है करेक्ट आंसर बन जाता है, कंप्यूटर लैंग्वेज है। Right, very good.
चलिए आगे बढ़ रहे हैं। अगला सवाल है ये, which of the following URL is not a part of, है हिंदी में पढ़े, निम्नलिखित में से क्या यूआरएल का एक भाग नहीं है? इंग्लिश में भाषा गलत लिख गई है। निम्नलिखित में से क्या यूआरएल, यूआरएल की फुल फॉर्म क्या बताई थी, बताएँ, कमेंट करके बताइए। यूआरएल की फुल फॉर्म क्या बताई थी मैंने आपको? यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। कमेंट कीजिए, कितने लोगों को पता है? क्वेरी स्ट्रिंग, हाँ जी, मैंने कहा निम्नलिखित में से यूआरएल, जैसे यूआरएल क्या होता है सबसे पहले ये समझिए। आइए देखिएगा जरा, इसे डाउन कीजिए, यहाँ पर इसे खोला, जैसे कि मैंने अभी ये न्यूज़ खोल रखी है, तो जैसे इस पे हम वो कभी कई बार वो लोग कहते हैं ना कि भाई मैंने एक चीज़ देखी थी नेट पर, तो मेरा दोस्त कहता है उसका यूआरएल भेजना जरा, तो यूआरएल ये है, ये सब कुछ जो लिखा हुआ है, ये ये जो ब्लू कलर का हो गया यूआरएल है, मैं यहाँ से कॉपी करूंगा और किसी को भेज दूंगा कि ले भाई तेरे पास यूआरएल आ गया। तो इसकी बात हो रही है कि यूआरएल का एक भाग नहीं है, क्या नहीं है? प्रोटोकॉल नहीं है, डोमेन एड्रेस नहीं है, क्वेरी स्ट्रिंग नहीं है, या आईपी एड्रेस नहीं है। हाँ, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर तो ठीक है। Om ji Pandey query string, Anu query string, Anil Sinha C कह रहे हैं क्वेरी स्ट्रिंग, और आप सभी लोग एक तरफ से गलत है। आंसर है इसका आईपी एड्रेस। आईपी एड्रेस जो होता है वो यूआरएल का भाग नहीं होता, क्योंकि आईपी एड्रेस किसका होता है पता है? कंप्यूटर का। जबकि यूआरएल कहाँ होता है? इंटरनेट पे किसी वेबसाइट का। कंप्यूटर के आईपी एड्रेस से उसमें कोई भी रिलेशन नहीं होता। इंद्रजीत कह रहे हैं आज मैं लेट हो गया, उन्नीस क्वेश्चन भी हो गए। हाँ जी बिल्कुल हो गए, और उन्नीस ही लाए हुए, उन्नीस ही क्वेश्चन हो गए। <laughs> समझ पाए बात को? आईपी एड्रेस का रिलेशन किससे है? कंप्यूटर से। कह दो कंप्यूटर का आधार कार्ड है आईपी एड्रेस, लेकिन यूआरएल में इसका कोई रोल नहीं होता। भाई आईपी एड्रेस से तो पहचान जाना चाहिए था आपको, क्यों नहीं पहचाने हो? चलिए अगला सवाल देखेंगे। रहा है who among the following was the internet. Hindi में पढ़िए। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन इंटरनेट का अग्रदूत था? अग्रदूत मतलब इंटरनेट से भी पहले जो प्रयोग में आया करता था, इंटरनेट आने से भी पहले इंटरनेट जैसा ही कुछ प्रयोग में आया करता था, वो क्या था? एपनेट था, एनेट था, या पेनेटा था, या एप्रानेट। एप्रानेट गलत लिख गया है, अर्पानेट होता है ये, A R P A N E T, यही तो होता है, सॉरी टी, अर्पानेट गलत लिख गया है वो। अरे अभी सही हो गया, इसे भी सही कर लें, A R P A N E T. और जब मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ इस पर तो आंसर यही होगा, कुछ और नहीं। ठीक है, तो आंसर क्या बनेगा? डी। आंसर क्या बनेगा? डी बनेगा। क्या ये बात समझ में आ गई सभी के? अर्पानेट इंटरनेट से भी पहले प्रयोग में आता था। जैसे आपने सुना होगा, आप लोग जो फेसबुक यूज़ करते हो, है ना, बहुत commonly used social media site है, एप्लीकेशन है सॉरी। तो फेसबुक के लिए कहा जाता है कि इनके संस्थापक जो थे ना, उन्होंने सबसे पहले ये अपने दोस्तों के लिए शुरू की थी। अपने जीजा जी का एक फ्लैट रेंट पे लिया था, वहाँ पर काम किया, अपने दोस्तों के लिए शुरू की। दोस्त आपस में मिलते जुलते थे, पोस्ट डालते थे, एक दूसरे से कमेंट करते थे। फिर धीरे धीरे इसके लेवल को बढ़ाया गया और फिर ये कैंपस लेवल पर आया, यानी कि एक कॉलेज में दोस्ती यारी चलाने के लिए इस तरीके की साइट का यूज़ होने लगा। जी हाँ, advance research project agency network इसकी फुल फॉर्म होती है। हम कल की क्लास में भी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। अच्छा, फिर धीरे धीरे ये वर्ल्ड वाइड हो गया, यानी कि पूरी दुनिया में छा गया। लेकिन जब ये छोटे स्तर पर यूज़ होता था तब इंटरनेट नहीं, अर्पानेट था। मनु शर्मा गुड इवनिंग जी, गुड इवनिंग, नमस्कार। चलिए आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल, What type of device allows a user to add components and capabilities to a computer system? अच्छा सवाल है, सोच समझ के जवाब दीजिएगा। किस प्रकार की डिवाइस किसी कंप्यूटर प्रणाली में संघटकों एवं, एवं समर्थताओं यानी कि कैपेबिलिटीज को जोड़ने में उपभोक्ता को अनुमति देती है? इंग्लिश ज़्यादा बढ़िया लग रही है मुझे तो पढ़ने में। स्टोरेज, स्टोरेज तो ऑप्शन में ही नहीं, अच्छा है बी ऑप्शन में। सोच समझ के जवाब दीजिए, मैंने कहा, नहीं तो कॉपी पेस्ट होना शुरू हो जाएगा, सभी लोग कॉपी पेस्ट करना शुरू कर देंगे। स्टोरेज डिवाइस शुरू भी हो गई। सवाल समझना है, कह रहा है what type of device allows a user to add components and capabilities to a computer system. तो स्टोरेज डिवाइस कैसे हो सकती है वो? ये अलाउ करती है कि आप और डिवाइसेस को इसमें जोड़ दें। हाँ, ओम जी पांडे कह रहे हैं एक्सपेंशन स्लॉट्स, लेकिन विश्वास मानिए कि आप भी गलत हैं, विश्वास मानिए कि आप भी गलत हैं। भाई एक चीज समझो, जैसे पेन ड्राइव मैंने सीपीयू में लगाई है ना, तो वो क्या कर रही है, वो आपकी कैपेबिलिटीज को बढ़ा रही है, मतलब स्टोरेज की क्षमता ही बढ़ा रही है, कुछ नहीं तो। मैंने माउस का यूएसबी ड्राइव उसमें लगाया तो वो आपकी क्षमता को बढ़ा रहा है, माउस का आप प्रयोग कर पाएंगे, है ना। तो ये किस में यूज होगा, तो ये क्या कर रहा है, एक्सपेंशन कर रहा है स्लॉट्स का, ऐसा हमें लग रहा है कि स्लॉट्स बढ़ रहे हैं, है ना, हम अलग अलग चीजें यूज कर रहे हैं, वो गलत है। इसका आंसर बनेगा सिस्टम बोर्ड। सिस्टम बोर्ड क्या होता है पता है आपको? सिस्टम बोर्ड को मदरबोर्ड कहते हैं। क्या कहते हैं? मदरबोर्ड कहते हैं। मदरबोर्ड के बारे में तो आपने सुना होगा। आप जब कोई पेन ड्राइव या फिर किसी डिवाइस की ड्राइव उसमें लगा रहे होते हैं तो पीछे सीपीयू के पीछे एक जाली सी होती है, उसमें स्लॉट्स बने होते हैं। आप तो सोच रहे हो कि उन स्लॉट में लग रहा है, मतलब सीपीयू में लग रहा है। एक्चुअली वो जितने भी स्लॉट्स हैं उनका कनेक्शन किससे होता है पता है आपको? मदरबोर्ड से, यानी कि सिस्टम बोर्ड से होता है। आज के क्वेश्चन ट्रिकी है। <laughs> हाँ, सिस्टम बोर्ड यानी कि motherboard. Option A is the correct one. ये वो डिवाइस है जो कि आपको आपकी कैपेबिलिटीज को बढ़ाती है कंप्यूटर में, मतलब अलग-अलग स्लॉट्स प्रोवाइड कराती है, यू कैन से दिस। लेकिन स्लॉट्स, एक्सपेंशन ऑफ स्लॉट्स नहीं है। वो डिवाइस का नाम पूछा है तो डिवाइस क्या है? सिस्टम बोर्ड, जिसके, जिसे हम मदरबोर्ड भी कहते हैं। इसी से सारी स्लॉट्स खुलते हैं, इसी में ही सारे स्लॉट्स अटैच होते हैं जाकर। अच्छा, मदरबोर्ड हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, ये तो सब जानते होंगे, तो छोटे बच्चों वाला सवाल पूछ लिया मैंने। लियो, बड़े बच्चों वाला सवाल ये रहा, ये भी एक्चुअली बड़े बच्चों वाला नहीं है। कह रहा है what is the full form of CPU? CPU ये तो सब लोग जानते हैं, क्या है जल्दी से बताओ। That is central processing unit, CPU की फुल फॉर्म होती है। अच्छा, सीपीयू की जब हम बात करते हैं तो सीपीयू के जो कंपोनेंट होते हैं वो तीन होते हैं। सीपीयू के कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं? एक होता है कंट्रोल यूनिट, एक होता है ALU arithmetical, arithmetic and logical unit, एक होता है एमयू यानी कि मेमोरी यूनिट। ये तीन कंपोनेंट होते हैं, सीयू, एमयू, एएलयू। बिल्कुल सही। आगे बढ़े, next question is the use of mathematical techniques, techniques to provide security services such as confidentiality, data integrity, entity authentication and data origin authentication is called cryptology, cryptography, cryptographic algorithm या क्रिप्टो एनालिसिस। बताइए क्या कहलाती है? ये कह रहा है कि सुरक्षा सेवाओं जैसे गोपनीयता, डेटा की अखंडता, इकाई प्रमाणीकरण तथा डेटा मूल प्रमाणीकरण प्रदान करने के लिए गणितीय तकनीकों का उपयोग क्या कहलाता है। मतलब ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी एक व्यवस्था जो आपके डेटा को सुरक्षित रखती है, वो क्या कहलाती है? एल्गोरिथम कहलाती है। <laughs> एल्गोरिथम जैसा तो कोई वो ही नहीं है इसमें, क्या कहते हैं, अकेला एल्गोरिथम कहीं लिखा है क्या? अच्छा, क्रिप्टोग्राफिक एल्गोरिथम बिल्कुल गलत है। देखो एल्गोरिथम एक बैक, बैक एंड का पार्ट है कि उसमें एक एल्गोरिथम लगी है, लेकिन ये कोई नाम नहीं है। दैट इज क्रिप्टोग्राफी। उसे क्या कहते हैं? क्रिप्टोग्राफी कहते हैं। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर बन जाएगा। आज तो बहुत सवाल गलत हो रहे हैं आप लोगों के, क्या बात है भाई, इतनी गलतियाँ कैसे हो रही हैं?
बी बनेगा। <laughs> मनीष चौधरी कह रहे हैं हे भगवान। चलो कोशिश करो कि आज की क्लास का अंतिम प्रश्न आपसे सही हो जाए, है ना। ये लीजिएगा, कह रहा है which of the following is a primary storage device. निम्नलिखित में से कौन एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? ये तो सही कर ही दोगे आप, हैं, इतने अच्छे लेवल पे पढ़ते हो तो ये तो आप सही कर ही दोगे। बताइए निम्नलिखित में से कौन एक प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस है? ऑप्शंस है hard disk, random access memory means RAM, magnetic tape और ऑप्टिकल डिस्क। कीजिए कमेंट बताइए। हम्म, मैंने कहा था ये तो आप सभी लोग सही कर ही दोगे, ये तो आपके लिए आसान है। 25 का बी बता रहे हैं भाई। प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस तो रैम ही है, रैंडम एक्सेस मेमोरी ही है, जिसे आप रैम शॉर्ट में कहते हैं। ये टेम्परेरी इन नेचर भी होती है, लेकिन ये प्राइमरी है। Option B is the correct one. ठीक है भाई, आज क्या बात है, शुरुआत से बड़ी कम संख्या में जुड़े थे आप लोग, धीरे धीरे संख्या बढ़ी है। अब आकर मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन दे दूं, बल्कि दो इन्फॉर्मेशन दे दूं, जुड़े रहिएगा थोड़ी देर, है ना, कोई जाएगा नहीं अभी, अंत भला तो सब भला, बिल्कुल सही कह रहे हैं। पहली इन्फॉर्मेशन ये है कि ये जो आपका टाइमिंग चल रहा है ना कंप्यूटर वाला, ये चेंज हो रहा है। कल है तेरह तारीख, मैं बात कर रहा हूं चौदह नहीं पंद्रह तारीख की, पंद्रह अप्रैल की, जो कि मंडे का दिन होगा। ठीक है, ये जो कंप्यूटर का प्रैक्टिस आपका चलता है, कंप्यूटर प्रैक्टिस जो आपका चलता है, इसका टाइम चेंज हो रहा है। कंप्यूटर प्रैक्टिस अब शाम के पांच बजे नहीं हुआ करेगी, बल्कि दोपहर के बारह बजे हुआ करेगी, ट्वेल्व पी एम हुआ करेगी। नोट करिए इस बात को। ऐसा इसलिए कर रहे हैं, शाम को क्या होता है, अभी मैराथन चल रही है ना चंडीगढ़ वाली, और चंडीगढ़ के लिए ज़्यादातर लोग कंप्यूटर प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, तो लोग बढ़ जाते हैं, कुछ उधर चले गए, हाँ कुछ इधर। आज नहीं, अभी ये लगातार मैराथन चलेंगी अभी कम से कम दस पंद्रह दिन, इसलिए आप ही का नुकसान होता है और थोड़ा सा मोटिवेशन मेरा भी डाउन होता है। वो इसलिए होता है क्योंकि भाई कम लोग आ रहे होते हैं। अभी जैसे अभी शुरुआत की थी चार पाँच छः लोग थे तो बड़ा मोटिवेशन डाउन था, धीरे धीरे संख्या बढ़ी है। हाँ, चैनल सेम रहेगा, that is Notebook Academy, Notebook Academy, Notebook Academy इसी चैनल पर चलेगी। ठीक है, अच्छा अब आज तेरह तारीख है, मैंने सॉरी बारह तारीख है, मैंने तेरह तारीख क्यों नहीं बताई आपको, तेरह तारीख से क्यों नहीं शुरू हो रहा है? क्योंकि तेरह तारीख को आपको पता है मैराथन है। तेरह अप्रैल को क्या है, मैराथन है। वो किसकी मैराथन है बताइए? कंप्यूटर की मैराथन है, कंप्यूटर मैराथन। कंप्यूटर मैराथन कहाँ पर होगी ये मैं आपको अभी दिखाई देता हूँ, इसे मेरे को लिखने की जरूरत नहीं है। तो कंप्यूटर मैराथन होगी आपकी यहाँ पर, देखिएगा। कंप्यूटर मैराथन जो है वो कल से है, मैराथन चार है, सीजन फोर चल रहा है क्योंकि तीन ऑलरेडी हम करा चुके हैं, और तेरह अप्रैल कल यानी कि शाम के चार बजे से। चैनल कौन सा रहेगा? Mannu Rathee यूट्यूब चैनल रहेगा, नोटबुक नहीं रहेगा, इस चैनल पे नहीं होगी, ध्यान रखिएगा। भैया आप न्यू स्टूडेंट हैं ये तो मुझे पता चल गया, क्योंकि इतने सारे कमेंट कोई मेरा पुराना विद्यार्थी तो करेगा नहीं, उसे नियम पता है, क्योंकि ज़्यादा कमेंट करने पर फिर मैं ब्लॉक कर देता हूँ। ठीक है, ध्यान दें इस बात को। और आपका स्वागत है, आप नए हैं प्लेटफॉर्म पर तो ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। चलिए तो फिर आज की क्लास में इतना ही रखते हैं। पंद्रह तारीख से दोपहर बारह बजे से होगी आपकी क्लास, ध्यान रखिएगा। ठीक है, चलिए thank you very much, good night, take care, जय हिंद क्लास। इसके थोड़ी देर बाद इसी चैनल पर रीजनिंग के लिए आप लोग मेरे साथ जुड़ेंगे।